इन जरोखों के जरिये जो डेली लाइफ है उससे परचीत होते हो और इस वक्त देखिए कुछ शॉपिंग भी चल रही है और दुकानों में जो आर्टिफैक्ट हैं पूरी दुनिया में मश्रूर है राजस्थान के खुबसूरत नकाशी जो नकाशी के लिए राजस्थानी क जो है और भीम यूपियाई जिसकी गूज पूरी दुनिया में सुनाई दे रही है डिजिटल पॉब्लिक इंफरस्ट्रक्टर का एक नया मॉडल जो भारत ने पूरी दुनिया को दिया दो मॉडल इस वक्त काम कर रहे हैं पूरी दुनिया में एक मॉडल जिसमें प्लेटफॉर्म जिसने डिजिटल पेमेंट्स के इतने सारे रेकॉर्ड बनाया कि पूरी दुनिया में अध्योती प्लेटफॉर्म के रूप में उभरा है और आप देख रहे हैं कि उस तस्वीरे हावा महल के बाद लोकल शॉपिंग सेंटर में जाते हुए भीम यूपिय इनको कैसे आसान बनाया है उसकी एक तस्वीर आपको इस वक्त दिखाई दे रही है बिल्कुल तो डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर भारत की एक एक और उपलब दी और इसका आप देख सकते हैं यहां पे यूपिय के जरी और नसर्फ फ्रांस बल्कि बहुत सार किया भी हमने किया तो इस तरह से तमाम देशों के साथ भारत लगातारी इस बात की कोशिश कर रहा है कि वहां भी यूपिय के जरी पैमेंट संभब हो सके डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर का ये एक बहतरी नमुना एक बहतरी उदारन और मुझे लगता है कि दिखाई पढ़ रही है और भीम यूपियाई के बारे में प्रहान मंतरी महमान राश्ट्रपती को बताते हुए बारत की ये समर्द विरासत संस्कृतिक विरासत और उससे आगे बढ़ते हुए जिस एक धागे से अभी पूरे भारत के लोग जुड़े हुए हैं खासकर ड और 2023 के आखिर तक में कि करोड़ों की तादाद में ट्रांजेक्शन हुए हैं अब भी यूपियाई के जरी है तेन मिलियन का ट्रांजेक्शन हम हर महीने कर रहे हैं और ये रिकॉर्ड बनाया है हमने और सिंगापोर के साथ हमने करार कर लिया है कई सारे देशों के साथ और प्रतिकृती ही लीजे जिसका अवलोकन ये दोनों नेता कर रहे हैं कैसे ये लाखों लोगों को रोजगार देता हुआ आर्टिफेक्ट पूरी दुनिया में अपने जगा बना रहा है और हम वोकल फॉर लोकल की बात करते रहते हैं प्रधानमंत्री लगातार और खुद व वो कहते हैं अपील करते हैं सिटिजन्स